नमस्कार। रसोई घर में आज हम बनाएँगे भिंडी के भाजा। इसके लिए मैंने ली है भिंडी, तेल, लाल मिर्च, नमक। आइए अब हम भिंडी को काट लेते हैं। भिंडी को मैंने धोकर सुखा कर रखा है। अब इसे हम काट लेते हैं। इसे हम गोलाई में काटेंगे। सारी भिंडियों को इस तरह गोलाई में काट लेंगे। और फिर उसे एक थाली में डालकर इस तरह फैला देंगे और एक घंटे के लिए छोड़ देंगे। एक घंटे बाद कढ़ाई में हम तेल गरम चढ़ाएँगे। तेल अच्छी तरह से गरम हो जाए, फिर हम उसमें भिंडी को डालेंगे। भिंडी को डालने के बाद हम गैस को धीमी कर देंगे और उसे धीमी आंच पर सुनहरा होने तक तलेंगे। थोड़ी देर में भिंडी सुनहरी होने लग जाएँगी। ये देखिए, भिंडी सुनहरी होने लगी है। इसे हमें तलने में चार से पाँच मिनट लगेंगे। भिंडी सुनहरी हो चुकी है। आइए अब हम इसे कढ़ाई से निकाल लेते हैं। इसे एक थाली में निकाल कर अब इसमें डालेंगे चौथाई चम्मच नमक। नमक आप स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर। मसालों को इसमें मिला लेंगे अच्छे से और फिर इसे थोड़ा ठंडा होने देंगे। ठंडे होने पर हम इसे कोई भी एयर टाइट जार में डालकर रख सकते हैं। चार से पाँच दिन तक रख सकते हैं और इसे रोज़ अपने खाने में शामिल कर सकते हैं।